है। अब आता है हुंड रूल। हुंड रूल भी बहुत स्पेशल था। हुंड भाई साहब क्या कहते हैं, Hund rule of maximum multiplicity. वो ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन को भरने का तरीका होता है, ऐसे थोड़ी तुम कुछ भी भरते जाओगे। वो ये कहता है कि अगर मान लो कि अगर बात करें पी की, तो पी सबशेल में पी तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, तो जब आप इसमें इलेक्ट्रॉन भरने जाओगे तो एक इसको दोगे तो फिर ऐसा नहीं कि दूसरा इसी को दे दोगे, दूसरा यहां भरोगे, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करोगे ताकि कोई नाराज नहीं हो जाए, तीसरा यहां भरोगे। भाई ये ऐसा ही है। अब मान लो आपके घर पे शादी है, समझ में आता है, और मैं कहता हूं कि पहले फ्लोर पे तीन कमरे हैं और आपने बोला कि हर एक कमरे में दो लोग रुक सकते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, ये प्रैक्टिकल चीज है। लोग कहते हैं प्रैक्टिकल नहीं है, chemistry में चीज बड़ी प्रैक्टिकल है। मैं आपसे कहूं कि आपके घर पे शादी है और आपने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग ले ली और पहले जो पहला वाला ग्राउंड फ्लोर है उसमें तीन कमरे हैं और ऐसा इंस्ट्रक्शन दिया गया कि हर एक कमरे में दो लोग रुक सकते हैं, तो अगर कोई पहला आदमी आया तो वो क्या ट्राई करेगा? क्योंकि पहला आदमी आ रहा है तो वो ये ट्राई करेगा कि भैया चलो पहला रूम ले लो, तो वो आ जाएगा। अगर दूसरा आदमी आया, मेंटेलिटी देख रहा, अगर दूसरा आदमी आया क्या वो गेट खोलने की कोशिश करेगा? हाँ, खोल के देखेगा, पर जब उसको पता लगा कि वहां पर कच्छे बनियान टंग रहे हैं, पहले से कोई आदमी है, तो क्या वो उस रूम में रुकेगा? नहीं, वो दूसरे रूम में जाएगा, वहां पर जाके रुकेगा। सही बात है, तो यहां रुक गया। अब मान लो कोई तीसरा आदमी आया, उसने पहले वाले रूम में जाके झांक के देखा, उसको देखा भाई कच्छे बनियान सूख रहे हैं यहां, तो, तो आदमी रुका हुआ है। दूसरे वाले में गया, उसमें भी कच्छे बनियान सूख रहे थे, तो उसमें भी रुका हुआ है। जब तीसरे वाले में गया तो वो साफ सुथरा लगा, तो यहां रुक गया। तो बेसिकली यहां पर हुंड रूल फॉलो हो रहा है। हुंड यही तो कहता है कि भाई जब एनर्जी सेम है, दो कदम चल के आगे वाले रूम में रुक जाते हैं, क्योंकि एक एक आदमी तो रुक ही सकता है। अब अगर चौथा आदमी आएगा तो he has no choice, वो पहले कमरे में जाएगा कच्छे बनियान सूख रहे, दूसरे कमरे में जाएगा कच्छे बनियान सूख रहे, तीसरे कमरे में जाएगा कच्छे बनियान सूख रहे, तो कहेगा छोड़ो रे यार, तीनों में कच्छे बनियान सूख रहे हैं, एक कच्छा एक बनियान सूख रहा है, इसका मतलब दूसरा कच्छा दूसरा बनियान तो नहीं सूख रहा, इसका मतलब इसमें एक एक आदमी है। तो कहेगा चलो यहीं पे अपना बैग पसार देते, तो फिर वो यहां रुकेगा। अब वो कहीं भी रुक सकता है, आपकी मर्जी है। बट वो ये हुंड यही कहता है कि पेयरिंग आप तभी करोगे जब आप एक एक इलेक्ट्रॉन भर दोगे, और ये प्रैक्टिकल लाइफ में भी होता है। तो मैं प्रैक्टिकलिटी पे बहुत बिलीव करता हूं। तो ये जो फंडे हैं वो कहीं मिलेंगे नहीं आपको यूट्यूब पे, वो हमारे यहीं मिलेंगे स्पेशल अरविंद अरोड़ा की क्लास में। समझ में आ गया? ये बड़ी प्रैक्टिकल चीज है और आपको भी पता है कि ऐसा होता है। जाओ कभी शादियों में गए नहीं हो क्या तुम लोग? जाओ तो मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। It's very simple. तो इसको हुंड रूल बोलते हैं। हुंड रूल ये कहता है कि भैया कमरे भरने के तरीके होते हैं, पहले जब तीनों को एक एक दे दोगे तब आएगा कोई दूसरा, अदरवाइज नहीं भरोगे। इसको हुंड रूल कहते हैं। Is it clear to all of you? और अच्छा, उसी के हिसाब से स्टेबिलिटी की बात भी कर लेते हैं। जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भरते हो तो हाफ फील्ड और फुली फील्ड ज्यादा स्टेबल होते हैं। तो अगर कोई चार इलेक्ट्रॉन वाला दिख रहा है और अगर पॉसिबिलिटी बनती है तो एक इलेक्ट्रॉन इसको देख के उसको क्या करो, हाफ फील्ड कर दो और साथ में उसको ज्यादा स्टेबल कर दो। Is it clear? तो ये तरीके होते हैं। जैसे कि मैं आपको समझाता हूं ये कहां पे रूल लागू होता है। तो अब इस हिसाब से अपने को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने हैं, ठीक है। अब मैं आपको दो ही केस कराऊंगा, एक तो क्रोमियम का और एक कॉपर का।
तो क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है चौबीस, कॉपर का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी नाइन। अब कैसे भरोगे? चौबीस इलेक्ट्रॉन भरने, पहले किसका नंबर आएगा? पहले अपन क्या लगाएंगे? ओफबाउ रूल, वन एस में दो इलेक्ट्रॉन भर दिए। अच्छा, एस में दो ही इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, पी में टोटल छह इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, डी में टोटल दस इलेक्ट्रॉन और एफ में टोटल चौदह इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं। हमें चौबीस भरने, पहले वन एस का नंबर आएगा, दो भर दिए। फिर किसका नंबर आएगा ओफबाउ के हिसाब से? टू एस का, दो भर दिए। फिर किसका नंबर आएगा? सॉरी टू पी का, टू पी का। फिर कितने भरे आपने? छह, क्योंकि पी में आप छह भर सकते हो। फिर किसका नंबर आएगा? थ्री एस का, कितने भरोगे? दो। फिर किसका नंबर आएगा? थ्री पी का, कितने भरोगे? छह। अब देखो कितने हो गए, छह दस अठारह हो गए। फिर आता है क्या थ्री डी का नंबर? नहीं, आप जाके चेक करो, थ्री डी का नंबर नहीं आता, फोर एस का नंबर आता है एनर्जी के हिसाब से। ओ बाउ का रूल निकाल लो, पीछे चलते हैं, ये ओ बाउ का रूल है, जरा आप चेक करो, देखो आप जरा ध्यान से, ये देखो टू पी के बाद किसका नंबर आ रहा है? थ्री एस, थ्री एस के बाद थ्री पी का, थ्री पी के बाद क्या थ्री डी का नंबर आ रहा है? नहीं, फोर एस का नंबर आ रहा है। तो एनर्जी आप लिखोगे सीक्वेंस में ही, ठीक है, थ्री पी के बाद मैंने थ्री डी लिखा है और फिर फोर एस लिखा है, लेकिन मैं पहले इलेक्ट्रॉन किसमें भरूंगा? फोर एस में। फोर एस में कितने इलेक्ट्रॉन भरूंगा? दो। फिर कितने बच गए? अठारह और दो बीस हो गए, चार बच गए, मैंने चार यहां भरे। भरने का तरीका देखो, स्मार्टनेस इसी को बोलते हैं। आपको सीक्वेंस चेंज नहीं करना, बस जिसकी एनर्जी कम है उसमें पहले इलेक्ट्रॉन भर दो, बात खत्म। मैंने पहले फोर एस में भरे, फिर आया मैं थ्री डी में। तो बाहर जाके अंदर आना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, याद रखना कि पहले बाहर जाते हैं क्रोम में, फिर अंदर आते हैं, ये सब बहुतों के साथ होता है। पर यहां पर सीन क्या है, देखो थ्री डी के अंदर चार है, तो आपकी स्टेबिलिटी के लिए एक एस इलेक्ट्रॉन को यहां पे डाल दिया गया ताकि ये कॉन्फ़िगरेशन ठीक हो जाए। तो यहां से यहां तक तो ठीक था, थ्री डी के अंदर पांच कर दिए गए ताकि हाफ फिल्ड हो जाए, और फोर एस में एक ही रह गया। तो ये आपकी अपडेटेड एकदम करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है क्रोमियम के केस में, three D five four S one, ठीक है। कॉपर पर आते हैं, उनतीस इलेक्ट्रॉन भरने हैं, पहले किसमें भरोगे? वन एस टू, फिर किसमें भरोगे? टू एस टू, फिर किसमें भरोगे? टू पी सिक्स, फिर किसमें भरोगे? थ्री एस टू, फिर किसमें भरोगे? थ्री पी सिक्स, फिर आएगा थ्री डी का नंबर, फिर आएगा फोर एस का नंबर। मतलब थ्री डी लिखा जाता है फिर फोर एस लिखा जाता है, बट फोर एस की एनर्जी कम है तो मैं वहां दो इलेक्ट्रॉन भरूंगा। अभी कितने हो गए जरा बताओ मुझे, अठारह और दो बीस हो गए, लास्ट में नौ यहां भरे। अरे नौ क्यों भर रहे हो, एक भर दो यहां से उठा के, ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो लास्ट में क्या बचता है, three D ten and four S one. इस तरह से कॉपर को लिखा जाता है। तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में लास्ट आता है three D ten and four S one, chromium में आता है three D five and four S one. क्यों किया? क्योंकि हाफ फुल्ड फुल्ली फिल्ड ज्यादा स्टेबल होते हैं, ये तरीका है। तो इस तरह से आप लोग बहुत सारी चीजें सीखे हो स्ट्रक्चर ऑफ एटम में। I think आप लोग क्लियर हो गया होगा, अभी I think clear हो गया हो तो is it clear to all of you? मजा आया ना सब लोगों को? अगर मजा आया हो तो देखो दिल खुला रख के लाइक जरूर करना। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, देखो बारह सौ लाइक आ गए हैं अभी तक, दैट्स रियली ऑसम। तो दिल खुला रख के लाइक जरूर करो, क्योंकि हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, इतनी सारी अच्छी अच्छी चीजें लाते हैं, और आप, आप दिल खुला करके लाइक ही नहीं करते तो मजा नहीं आता। कितनी सारी चीजें मैंने आपको सिखाई, आपने जरा सोचा आपने कच्छा बनियान कभी सुना था? ऐसा एग्जाम्पल सुना कभी आपने? कभी इस तरह से कभी हुंड रूल सुने हो? कभी ओबाउ रूल सुने हो? पाउली रूल सुने हो? कोई नहीं बताएगा आपको। बड़ी इंटरेस्टिंग वे से मैंने आपको चीजें बताई, मैंने आपको समझाया कि चीजें कैसे होती है, क्या होता है, क्यों होता है। फाइनली गाइस आपको समझ में आया होगा। ये यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ एटम भाई खत्म हो गया है। इसको आप शेयर जरूर करना और लाइक जरूर करना। ये मैडम ये कह रहे हैं मैं बाय कह के जा रही हूँ, लेकिन लाइक जरूर करो अरविंद अरोड़ा सर के लिए।